ये जनसंघ की जो त्रिवाचा थी, तीन संकल्प थे, कश्मीर से 370 धारा का उन्मूलन, देश में UCC यूनिफॉर्म सिविल कोड और राम जन्म स्थान पर रामलला का भव्य और दिव्य मंदिर। अब इसको संयोग कहिए, मोदी का पराक्रम कहिए, कुछ कहिए, देश की इच्छा ऐसी कहिए कि उन्होंने, उसने नरेंद्र मोदी को इतनी राजनीतिक ताकत सौंपी। ये तीन, ये जो त्रिवाचा थी जनसंघ से लेके भाजपा तक की, ये तीनों संकल्प एक ही व्यक्ति के कार्यकाल में सिद्ध हो गए, हो जाएँगे अगर ये यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो गया तो। कश्मीर से धारा 370 भी गई, अयोध्या में भगवान राम का भव्य और दिव्य मंदिर का प्रथम तल लगभग तैयार है, जनवरी में वहां रामलला का श्री विग्रह विराजमान हो जाएगा और UCC भी आ जाए। तो कांग्रेस की भी बुद्धि बड़ा विकट है, अब या तो थक जाते हैं प्रवक्ता जो भी, वरना सुप्रिया जी योग्य महिला है, योग्य प्रवक्ता है, पत्रकार नहीं अच्छी। अब बताइए, वो करी टमाटर के मुद्दे पर बात नहीं हो रही है, UCC पे हो रही। टमाटर और UCC बराबर है क्या? बात भी ऐसी बोलोगे कि जिसमें नाक कट जाए। कोई आदमी मानेगा टमाटर, और टमाटर आज महंगा है कल सस्ता हो जाएगा, फिर फोटो आएगी कि सड़क पर डाल दिया टमाटर गाय खाने के लिए। ये नहीं है। UCC 75 वर्ष से जो प्रक्रिया चल रही, देश की सबसे बुजुर्ग पार्टी ने कहा टमाटर पे बात नहीं कर रहे मोदी जी, बताइए UCC पे बात कर रहे हैं। मेरा प्रणाम पहुंचे, ऐसी तर्क शक्ति को मेरा प्रणाम पहुंचे। ये भारत में एक चीज अच्छी हुई इधर कुछ वर्षों में, प्रोपोगंडा से सरकारों को नहीं डरना चाहिए, ये भाव पैदा हो गया। हमको याद है 370 पर क्या क्या बोला गया था पार्लियामेंट में, है कि लाखों मारे जाएंगे, खून की नदियां बह जाएंगी। चूहा नहीं मरा, हो गया शांति, सबको ठंड पड़ गई। क्या 370 विदा हो गई, ठंड पड़ी है क्या? त्रिपाठी जी की पार्टी में अब कोई हुंकारा नहीं भर रही क्या? ना अब्दुल्ला भर रहे। एक राम अयोध्या में अगर मंदिर बना, मुझे याद है शहाबुद्दीन ने मुझसे एक इंटरव्यू में कहा था, शहाबुद्दीन साहब ने, कि मुसलमान बंदूक उठा लेंगे। ना बंदूक उठी, ना गुलेल चली, ना कंचा चला, मंदिर बन गया। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा है, सब लोग जाओ प्रसाद लो। वैसे ही UCC क्या वो वैसी करे, इससे बहुत फर्क नहीं। देश क्या चाह रहा, महत्वपूर्ण वो विषय है। एक बात मैं कह के प्रशांत पटेल के पास जाऊंगा, जो भी आरोप मोहम्मद अतीक साहब ने लगाए हैं उनका उत्तर वो देंगे। ब्रिटेन में त्रिपाठी जी आप भी सुनिए, ब्रिटेन में मुस्लिम दूसरे नंबर की सबसे बड़ी जनसंख्या है, ठीक, ब्रिटिश, ठीक। मैं ये नहीं बताने जा रहा कि अपराध में उनका क्या नंबर है, क्योंकि वो भी ब्रिटेन ने जारी कर दिया धर्म के आधार पर अपराध के आंकड़े। ये बड़ा अद्भुत काम किया ब्रिटेन ने। क्या मैं तो कहूँगा भारत में भी ऐसा होना चाहिए, पता तो लगे मानसिकता किधर जा रही है। खैर ब्रिटिश ने कर दिया ऐसा, खैर यहां हो जाएगा तो कांग्रेस नाराज हो जाएगी, लेकिन फिर भी होना चाहिए। दूसरे नंबर की है, वहां UCC से काम चल रहा है। क्यों भाई, वहां क्यों नहीं शरिया लागू किए? वहां तो UCC ही चल रहा है, दाएं बाएं जाने की कोई इजाजत ही नहीं। अमेरिका में भी अच्छी खासी तादाद है इस्लाम मानने वालों की, UCC से ही काम चल रहा। दाएं बाएं जाने पे पुलिस पकड़ लेती है। क्या दाएं बाएं जाने पे त्रिपाठी जी पुलिस पकड़ लेती है क्या? और वहां छूटना भी मुश्किल है, भारत तो है नहीं कि टेलीफोन करके कोई छुड़ा लेगा। तो जब वहां मान सकते हो तो यहां भी मान। सिविल में शरिया, फौजदारी में इंडियन कानून, क्यों भाई? एक प्रश्न। और दूसरा, दुनिया के तमाम देशों में आखिर सारे धर्म, सारे संप्रदाय, सारे मजहब, सारी प्रजातियां उस देश के कानून को मानती हैं कि नहीं मानती, बिना हल्ला गुल्ला, बिना छत पर खड़े होकर चिल्लाए कि नहीं? तो ये रवायत भारत में भी हो जाए। दुख तो इस बात का है कि पचहत्तर साल लग गए, तो क्या समस्या है? अब मान लो टमाटर का मसला सुलझ जाए तब, क्योंकि अभी आपका फोकस टमाटर पर भी है। सारी बातें एक तरफ, कल UCC आ गया है, मान लीजिए मोहर लग गई, तो क्या करेंगे? सारी बातें एक तरफ, दुनिया कहानी बहस छोड़ो, तब क्या करेंगे? तीन सौ सत्तर पर क्या किया, अयोध्या में क्या कर किए हुआ?
हम भाजपा के UCC के खिलाफ
देश देश ने अगर UCC कल स्वीकार कर लिया तब क्या करेंगे आप?
हम भाजपा के इस तरह से UCC लाए जाने के खिलाफ हैं।
तब आप टमाटर की यात्रा निकालेंगे, क्या करेगी कांग्रेस? कहा जाता है कि भाई सरकारों ने, सरकारें वातावरण तैयार करेंगी और अभी वातावरण नहीं बना। पचहत्तर साल में जो वातावरण नहीं बना वो एक सौ पचहत्तर साल में भी फिर नहीं बनेगा। ठीक, ये जनसंख्या पर और UCC पर ये, ये जो वक्त वो लिया जाता है ना बहाना, अभी जन जागरण करो। मैं कहता हूं जन जागरण करो चाहे दैनिक जागरण करो, उससे कुछ नहीं होने वाला। अभी तक क्यों नहीं किया? पचहत्तर साल, पैंतालीस साल तो कांग्रेस रही शासन में। सच्चर कमेटी, जितनी कमेटी, सारी कमेटियों में जो भी आया वो पैंतालीस साल तो आपका हुकू, आपकी हुकूमत रही, और तब आप उनको अगर नहीं ला पाए सो मुख्य सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम, तो आगे अनंत काल तक इस आधार पर चीजों को टाल दें।